मुझे अभी रिश्तेदारी में कहीं जाना था तो मैं शाम को अपना चेहरा साफ़ करने बैठी थी। अच्छी खासी गर्मियों में बच जाती है बैंड, कैसे चिपचिपा सा चेहरा हो रखा है, सांवला पड़ जाता है गर्मी में, झुलस सी स्किन जाती है। आप खुद देखो कैसे अजीब सा ही चेहरा हो रहा है, चिपचिपा सा एकदम। ऐसा मन कर रहा है कि बस क्या ही बताऊँ, अच्छा सा कोई ट्रीटमेंट अपने फेस पे करा लूँ और बढ़िया सा फेशियल जिससे फेस एकदम निखर के आए, बढ़िया से ग्लो आए कहीं भी जाने से पहले, ताकि चार औरतों में बैठी मैं भी सबसे अलग लगूँ। तो पैसे खर्च करने नहीं है मुझे इतने कि पार्लर में जाके दो तीन हज़ार का फेशियल कराऊं, और जो है घर पे ही कुछ ऐसा करते हैं जिससे कि चेहरे पे बहुत बढ़िया निखार आए। पार्लर वाले फेशियल से तो कहीं ज़्यादा चेहरा बिल्कुल जगमगा उठे, चमक उठे। तो आज मैं अभी घर पे डीआईवाई अपना फेस क्लीन करने के लिए बैठी थी, सोचा मेरी फैमिली के साथ भी वीडियो जो है शेयर कर दूँ, शूट कर लूँ साथ में, ताकि आप भी घर पे कहीं आपको जाना हो या ऐसे ही घर में ही आपको अपना फेस क्लीन करना हो तो कैसे करें बिना एक भी पैसा खर्च किए, बिना किसी साइड इफ़ेक्ट के। इतना बढ़िया गोरा चिट्टा ग्लोइंग चेहरा हो जाएगा, बस पूछो मत। और ये जो नुस्खा है ये आपकी स्किन को टाइट भी बनाएगा अगर आपकी स्किन पे जो है झुर्रियाँ आने लगी हैं, साथ में आपकी स्किन के जो क्या होता है काले दाग धब्बे झाइयाँ पड़ जाती हैं, उनको भी ये ख़त्म करेगा, ठीक है। तो काफ़ी ज़्यादा मुझे अजीब सा ही फील हो रहा है, भारीपन सा लगने लगता है ना चेहरे पे, हम कुछ यूज़ नहीं करते, डेड स्किन सी चढ़ जाती है, तो उसके लिए क्लीन करना बहुत ही ज़रूरी है। तो सबसे पहले मैं यहाँ पे लेके बैठी हूँ बेसन यानी कि ग्राम फ्लोर, तो ये मैं बेसन लेके बैठी हूँ। और दूसरी चीज़ आपको बताती हूँ बाद में, पहले इसका फ़ायदा बताती हूँ। बेसन देखिए अगर आपके पास है ही नहीं अभी घर में तो आप इसकी जगह मुल्तानी मिट्टी पाउडर ले सकते हैं, लेकिन अगर बेसन है तो ज़रूर लेना। बेसन चेहरे के तेज को बढ़ाता है, चेहरे के ग्लो को बढ़ाता है, बहुत अच्छा एक फेस पैक का काम करता है। बहुत पुराने टाइम से, राजा रानियों के टाइम से बेसन से स्किन को साफ करते हुए आ रहा है, जब आजकल के प्रसाधन प्रोडक्ट्स नहीं होते थे, ठीक है। तो दूसरी चीज़ हम यहाँ पे यूज़ करेंगे दही यानी कि कर्ड, ठीक है। तो हमने बेसन लिया और दही लिया, दो स्टेप होंगे, पहले ये करना है फिर एक स्टेप और है, और बस आपका चेहरा बिल्कुल नीट क्लीन पार्लर वाले फेशियल से तो कहीं अच्छा साफ होके निकलेगा। और अभी आप मुझे thank you बोलेंगे यूज़ करते ही, ठीक है। तो हमने जी एक चम्मच बेसन लिया और एक चम्मच के लमसम जो हमने इसमें दही भी डाल देना है। और ये जो नुस्खा मैं आपको बता रही हूँ ना, ये आप अपने सिर्फ चेहरे पे ही नहीं, आप चाहे तो अपने हाथों पे, गर्दन पे कहीं भी इस्तेमाल कर सकते हैं। अभी हमने इसको अच्छे से करना है मिक्स, ठीक है। अब अच्छे से इसको मिक्स करने के बाद ये ना आपको बहुत पतला पेस्ट नहीं बनाना है, कुछ ज़्यादा ही गाढ़ा बन गया है, ना ज़्यादा गाढ़ा ना ज़्यादा पतला, मतलब बह बह के ना जाए, ऐसा नहीं, क्योंकि हमको इसको अच्छे से इस तरीके से पैक बनाना कि ये पैक का भी काम करे, स्क्रब का भी काम करे, ठीक है। तो बताती हूँ मैं आपको, कुछ इस क्वांटिटी में आपको ये पैक रखना है, ठीक है। इसके बाद जी हमने करना क्या है, आपको अपने फेस पे इसको लगाना है। मैं बताती हूँ कैसे। तो आपने जो सबसे पहले तो जो है फेस वॉश कर लेना है, आ, उसके बाद से आपको इसको लगाना स्टार्ट करना है इस तरह से। पहले तो मोटे मोटे लेयर में हम पूरे फेस पे इस पैक को लगा लेंगे। उसके बाद से हमको 10 मिनट के लिए अपने चेहरे पे करना है अच्छे से मसाज। और उसके बाद आपको ना ये डायरेक्ट धोना नहीं है, आपको जैसे 10 मिनट और फेस पे छोड़ देना है इसको। 10 मिनट में ना ये सूखेगा तो नहीं, ना ज़्यादा जो है गीला रहेगा ना ज़्यादा सूखा रहेगा, इस तरह की कंडीशन में रहेगा। तब आपको हल्की सी और मसाज करके 2 मिनट और इसको नॉर्मल पानी से जो है धो लेना है। और उसके बाद क्या करना है वो भी मैं आपको अभी बताती हूँ। पहले हमको 10 मिनट इससे अच्छे से करना है मसाज ही ना। इस तरह से मसाज करने से आपके चेहरे के सारे मैल को, डेड स्किन को, ऑयली स्किन को निकाल के आपकी स्किन को हल्का बनाएगा। जब आप इसको यूज़ करके अपना चेहरा धोएंगे ना, आपको बहुत हल्का हल्का फील होगा। जैसे गर्मियों में डेड स्किन जमने से लगने लगता है ना, और सन टैनिंग हो जाती है ना, हमारी टैनिंग को भी ये ख़त्म करेगा। बहुत बढ़िया आपके चेहरे पे चमक तेज लेके आएगा, स्किन को ग्लोइंग बनाएगा। तो इस तरीके से हमको मसाज करके फिर हमें नॉर्मल पानी से चेहरा धोना है। फिर मैं आपको बताती हूँ हमने सेकंड स्टेप में करना क्या है, ठीक है। अभी मैं इसको जो है इसको इसी तरह से लगा हुआ छोड़ दूंगी और जब 10 मिनट बाद ये आधा सीखा सूखा आधा गीला हो जाएगा तो मैं इसको नॉर्मल पानी से वॉश कर लूँगी और फेस बहुत अच्छा निकलेगा। अभी लाइव रिजल्ट देख ही लेना। तो चेहरा मैंने नॉर्मल पानी से धो लिया और फेस कैसे एकदम हो गया है क्लीन, बहुत हल्का फील हो रहा है, जैसे सारी डेड स्किन निकल गई और निकल ही गई है, एकदम बढ़िया से फेस हो गया है क्लीन। तो अभी इसको हम पोंछ लेंगे। इसके बाद से एक चीज़ हमको और लगानी है, वैसे आप चाहे तो इतना भी लगा के फिर मॉइस्चराइज़र लगा के आप अपना जो ये है इसको इनफ कर सकते हैं, लेकिन दोनों स्टेप करेंगे तो बहुत अच्छी आपकी स्किन होगी, कुछ और करने की आपको ज़रूरत नहीं पड़ेगी, प्रॉपर आपका फेशियल ही हो जाएगा। इसके बाद से हमको लेना है एलोवेरा जेल, चाहे तो मार्केट वाला चाहे तो घर वाला। अगर आपके पास एलोवेरा जेल नहीं है तो आप इसकी जगह टमाटर का जो रस है वो भी ले सकते हैं। इस तरीके से फेस पे लगाया, ठीक है, अच्छी क्वांटिटी में लेना, थोड़ा ज़्यादा, और अपने फेस पे इस तरह से नीचे से ऊपर की तरफ मसाज करना। ये आपके चेहरे की झुर्रियों को, wrinkles को ख़त्म करके चेहरे को टाइट बनाएगा, स्किन को ग्लोइंग चमकदार बनाएगा, चेहरे के रंग को साफ करेगा, काले दाग धब्बे मिटाएगा और आपकी स्किन को बहुत ही ज़्यादा बढ़िया करने वाला है। किस तरह से चेहरा एकदम ग्लो करने लगा है। तो इस तरीके से हमने इस रेमेडी का इस्तेमाल कर लेना है। उम्मीद करती हूँ आपको ये मेरा पैक और ये मेरी पूरी रेमेडी बहुत अच्छी लगी होगी। ज़रूर ट्राई करना, बिना पार्लर गए घर पे ही एकदम चमचमाचम अपनी स्किन बनाने के लिए, ठीक है। तो लाइक कर देना अच्छा लगा हो तो मेरा वीडियो। हाँ, तो ये था आज का वीडियो। अगर आपको ऐसे वीडियो देखना पसंद है तो जी चैनल सब्सक्राइब कर दीजिए, क्योंकि ऐसे वीडियो तो हम रोज़ ही लाते रहते हैं, ठीक है। तो जी अगले वीडियो में फिर से मिलते हैं, बताना ज़रूर कैसा लगा। Bye bye, love you all my friends.